सो हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो? आपकी पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी। तो हम इस वीडियो में जो भी हमारा चैप्टर नंबर ट्वेल्व है class 10 science का, इसमें वन और टू मार्क्स के जो भी क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, वैसे क्वेश्चन को हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है डिफाइन फॉलोइंग टर्म्स। तो आपको फॉलोइंग टर्म्स को जो भी है उसको डिफाइन करना है। तो इसमें सबसे पहला है पोटेंशियल डिफरेंस को आपको डिफाइन करना है, वन वोल्ट को डिफाइन करना है, इलेक्ट्रिक करंट को डिफाइन करना है एंड वन एम्पियर को डिफाइन करना है। तो इसमें पर क्वेश्चन आपको हाफ मार्क्स दिए जा सकते हैं, ऐसे क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो टोटल क्वेश्चन आपका दो मार्क्स का आपके एग्जाम में बन जाता है। तो यहाँ पे हमारा जो भी पोटेंशियल डिफरेंस है उसका डिफिनीशन क्या हो जाता है, आ, पहले आप फार्मूला देख ले, V equal to W by Q होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला हो जाता है, इससे आपके बहुत सारे न्यूमेरिकल जो है वो कवर हो जाते हैं। तो यहाँ पे इसकी डिफिनीशन दी हुई है, the potential difference between two point in an electric circuit is work done to move a unit charge from one point to the another point. तो जो भी आपकी पोटेंशियल डिफरेंस होती है उसकी डिफिनीशन आप ऐसे बोल सकते हैं, किसी भी गिवन पॉइंट पॉइंट ए से किसी भी गिवन पॉइंट बी में जाने पे आपको जो भी पर यूनिट चार्ज आपको जितनी वर्क डन करना पड़ेगा उसे हम बोलते हैं पोटेंशियल डिफरेंस। तो इसका होता है work done per unit charge. तो डब्ल्यू बाई क्यू इसका फॉर्मूला ऐसे भी डिफिनीशन से भी याद हो जाती है। एंड बहुत बार आपको यहाँ पे वन वोल्ट की भी डिफिनीशन आपसे पूछ दी जाती है, जैसे यहाँ पे पूछा गया है, जैसे डिफाइन वन वोल्ट या फिर डिफाइन वन एम्पियर। तो इस सब चीज़ों को जो भी है प्रैक्टिस आप करके रखें, क्योंकि वन एम्पियर की जो चीज़ें है आप नीचे जाके कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देंगे। एंड वन वोल्ट का हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो वन वोल्ट का डिफिनीशन होता है the SI unit of the potential difference is volt. One volt is the potential difference between two point in an electric circuit when one joule of work is done to move a charge of one coulomb from one point to another. किसी भी एक पॉइंट से लेकर दूसरे पॉइंट तक अगर एक कूलम चार्ज को अगर हम मूव करते हैं तो उसमें जो वर्क वर्क डन होगा वन जूल होगा, तो उसे ही हम वन वोल्ट कहते हैं, जो कि वन वोल्ट का डिफिनीशन हो जाता है हमारा। तो इलेक्ट्रिक करंट को आपको यहाँ पे करना है। Electric current is the rate of the flow of the electric charge, it is denoted by I and I is equal to Q by T. The rate of flow of charge per unit time, ऐसे भी आप लिख सकते हैं, is known as electric current. तो यहाँ पे आपको इसकी जो भी वन एम्पियर है उसको डिफाइन कर दिया गया है, जो मैंने आपको कमेंट सेक्शन में लिखने को बोला था। The SI unit of electric current is ampere. The one one ampere is the electric current when one coulomb of the charge flows through a conductor in one second. तो अगर वन सेकेंड में किसी कंडक्टर के क्रॉस सेक्शन से अगर वन कूलम चार्ज फ्लो कर जाता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिक वन एम्पियर की इलेक्ट्रिक करंट हम बोलेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जाता है question number two, what are resistor. तो रजिस्टर हालांकि अगर सिंपल भाषा में बात की जाए तो रजिस्टर क्या होता है, एक बाधा की तरह होते हैं। जैसे आप सड़कों पर जाते हैं तो वहाँ पे स्पीड ब्रेकर लगाए होते हैं, ठीक वैसे ही वो रजिस्टर्स होते हैं। जिसके कुछ एडवांटेजेस भी होते हैं एंड कुछ डिसएडवांटेजेस भी होते हैं। तो अगर आपको वो देख के जाना है तो नीचे कमेंट सेक्शन में हम जाके वो ज़रूर लिख देंगे, ताकि किसी अगर नहीं पता है किसी स्टूडेंट को तो वहाँ से वो पता चल जाएगा। मैं यहाँ पे क्वेश्चन के वैरायटीज़ को डिस्कस कर देता हूँ एंड कमेंट सेक्शन में इसलिए लिखने को बोलता हूँ ताकि आप अगर टाइप ऑफ क्वेश्चन देखेंगे तो आपके जो भी क्वेश्चन सॉल्विंग की क्षमता है वो बढ़ जाती है। तो यहाँ पे देखते हैं substances having completely high electrical resistance are called resistor. तो जो भी हमारा जो सब्सटेंस होते हैं जिसके पास हाई इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस होते हैं वो हम क्या बोलते हैं, उसे रजिस्टर बोलते हैं। उसे कुछ एग्जांपल यहाँ पे दिए गए हैं, नाइक्रोम, मैंगनीन एंड कॉन्सेस्टिटॉन, ये हमारे जो भी हो जाते हैं रजिस्टर के एग्जाम्पल हो जाते हैं। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number three, Keeping the potential difference constant the resistance of an electric circuit is double by how much the does the current change. तो आपका करंट कितना चेंज होगा, तो आपका V is equal to I R जो भी हमारा ओम्स लॉ है इसके ऊपर ये क्वेश्चन है। तो since the refraction and the current are inversely proportional the current will be half. तो ये अगर एक हमारा जो होगा वो डबल होगा तो दूसरा क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा। तो इसमें इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का रिलेशन आता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाता है हमारा question number four, how does the resistance of a wire change when its length is triple. अगर लेंथ को ट्रिपल करते हैं तो रेजिस्टेंस क्या होता है, लेंथ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। अगर रेजिस्टेंस का अगर फॉर्मूला देखें तो R equal to rho L by A होता है। तो अगर uh, जो भी लेंथ है उसको अगर डबल किया जाता है, ट्रिपल किया जाता है तो रेजिस्टेंस भी ट्रिपल हो जाता है। इस डायमीटर इज ट्रिपल, तो डायमीटर अगर ट्रिपल किया जाता है तो डायमीटर कैसा होता है, अगर आप आर को देखें R equal to rho L by A, तो ए के जगह पे हम पाई आर स्क्वायर लिख सकते हैं, pi R by two two R का स्क्वायर। अगर हम डायमीटर की बात करें तो डायमीटर क्या होता है, R equal to R equal to diameter होता है। अगर two R is equal to diameter होता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आर पे कैसे डिपेंड करता है, वैसे ही जो भी डायमीटर है वो उस पर डिपेंड करेगा। तो नीचे पाई आर स्क्वायर होता है ना, तो पाई स्क्वायर आर पे कैसे डिपेंड कर रहा है, ये स्क्वायर पे। अगर वो ट्रिपल होता है तो वो तीन गुना, तीन तीन नौ गुना जो भी है वो कम हो जाएगा। अगर वो डायमीटर ट्रिपल अगर तीन गुना बढ़ता है तो ये तीन गुना कम हो जाएगा, जस्ट बिकॉज ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। एंड थर्ड हो जाता है its material is change to one whose resistivity is three time. अगर उसके जो भी मटेरियल हो गया उसकी रेजिस्टिविटी अगर थ्री टाइम बढ़ जाती है तो इसकी भी जो भी रेजिस्टेंस है वो तीन टाइम बढ़ जाती है, just because R equal to rho L by A होता है। तो अगर ये तीन गुना बढ़ेगा तो ये भी तीन गुना बढ़ जाएगा। डायरेक्टली एंड इनडायरेक्टली का रिलेशन जो होता है ये ऐसे ही चेक किया जाता है। तो नेक्स्ट देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर जो भी हमारा five, if a wire is increase to four time of its original length by what the factor does the resistivity changes. तो अगर वायर का जो भी ओरिजिनल लेंथ चार गुना बढ़ जाता है तो क्या होता है, इसके रेजिस्टिविटी पे क्या असर पड़ता है। तो मैं आपको बता दूं रेजिस्टिविटी एक ऐसी चीज़ होती है जो हर एक सब्सटेंस की वो यूनिवर्सल कांस्टेंट होती है, जो भी कैरेक्टरिस्टिक होती है वो कोई भी कहीं भी चल जाए वो चेंज नहीं होती है, ये कांस्टेंट चीज़ होती है, इस पर कोई असर नहीं पड़ेगा। So since the resistance depend only on the material of the wire not its length, it will remain same. तो ये हमारा हो जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है question number six, if the current passing through a conductor is double what will be the change in the heat produce. तो इसमें अगर जो भी करंट है वो डबल हो जाता है तो हीट में क्या हो जाता है, H equal to I H जो भी होता है एच हमारा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है आई स्क्वायर के, तो वो हमारा उसके चार गुना हो जाएगा। अगर वो डबल होता है तो वो चार गुना बढ़ जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number seven, name some devices which work on heating effect of electric current. तो आपको कुछ डिवाइसेस के नाम बताने हैं जो heating effect of electric current पे दिखते हैं, तो आपके अगर घर में ही भी दिख जाएंगे वो। इलेक्ट्रिक बल्ब होते हैं, इलेक्ट्रिक आयरन होते हैं, इलेक्ट्रिक गीजर होते हैं, इलेक्ट्रिक फ्यूज होते हैं, वो किस चीज़ पे काम करते हैं, heating effect of electric current के जो बेसिस होता है उस पर काम करते हैं, जो उस पर आपका इंडक्शन भी आ जाएगा हमारे घर का। तो नेक्स्ट देखते हैं question number eight, Why is an electric bulb filled with argon and nitrogen. तो हमारा इलेक्ट्रिक बल्ब होता है उस आर्गन एंड नाइट्रोजन से क्यों फिल किया जाता है, जस्ट बिकॉज ये इनर्ट गैसेज होती हैं एंड ये नॉन रिएक्टिव होती हैं। तो यहाँ पे लिखा है an electric bulb is filled with argon and nitrogen gas because they do not react with the hot tungsten filament and hence prolong the life of the filament of the electric bulb. तो उससे वो रिएक्ट नहीं करती है अगर गर्म होने के बाद, इसलिए, अ, बॉल की लाइफ जो होती है वो बढ़ जाती है। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 9 हो गया, state the Joule law of heating. तो जूल लॉ ऑफ हीटिंग आपको बतानी है। Joule law of heating state that the heat produced in a resistor is directly proportional to square of the current and resistance of the resistor and the time of which the current flows, uh, through the resistor. तो H equal to I square R T हो जाता है हमारा जूल्स, uh, जो भी हीट वाला फार्मूला, उसका हम यहाँ पे देख सकते हैं। तो फ्रॉम ओम्स लॉ एच इसको हम, अ, चेंज भी कर सकते हैं, आर की जगह पे हम V equal to I R होता है, तो यहाँ पे हम इस फार्मूला में से आर की जगह पे वी बाई आई रख सकते हैं, या फिर आई के जगह पे है वो हम वी बाई आर रख सकते हैं, वैसे चेंज कर सकते हैं। इंटरचेंज करने पे आपका ये दोनों फार्मूला इसी से बनाया जा सकता है। तो नेक्स्ट देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर 10 जो भी है हमारा, तो क्वेश्चन नंबर 10 है ये हमारा, how is heating effect of electric current use in an electric bulb. तो इलेक्ट्रिक बल्ब में हमारा heating effect of electric current, uh, कैसे यूज़ किया जा सकता है उसके। Electric bulb work on the principle of heating effect of electric current. When the electric current pass through a thin, very thin high resistance tungsten filament of an electric bulb, the filament become white hot and emit light. तो जो भी हमारा टंगस्टन होता है अगर उससे करंट होकर अगर पास करता है तो क्या वो रेजिस्टेंस के कारण वो हीट हो जाती है एंड जबकि वो लाइट इमिट करती है। हालांकि इसमें बहुत सारी एनर्जी जो होती है हीट फॉर्म में भी वेस्ट होती है। इसलिए अब क्या आ जा रहा है, हमारे घर में जो डायोड है उसके बल्ब आ जाते हैं एलईडी, लाइट इमिटिंग डायोड, तो उससे हम लोग, अ, बल्ब को यूज़ कर सकते हैं। इसमें हमारी हीट एनर्जी वेस्ट नहीं होती है, हमारी जितनी भी एनर्जी है वो लाइट फॉर्म में मिलती है, इसलिए वो एफिशिएंट भी होता है और एनर्जी कंजर्वेशन भी उसमें बढ़ जाती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number 11, explain why the filament of electric bulb are made with tungsten. तो टंगस्टन से क्यों बनता है, जस्ट बिकॉज इसकी हाई मेल्टिंग पॉइंट होती है एंड रेजिस्टेंस भी इसका बहुत ज़्यादा होता है। तो हम डिफिनेशन देखते हैं यहाँ पे, the filament of electric bulb are made of tungsten because it has very high resistance. Due to its high resistance heat produced is high and it become white hot emitting light. Also due to the high melting point, uh, इसका हाई मेल्टिंग पॉइंट भी होता है, it can be, uh, kept white, uh, hot without melting. तो बिना मेल्ट हुए ये बहुत ज़्यादा, uh, लाइट इमिट कर सकता है। तो नेक्स्ट देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर 12 है हमारा, how much work is done in moving a charge of, uh, magnitude 3 coulomb across 2 point having the potential difference of 12 volt. तो आपको V equal to W by Q आपको लगा लेना है यहाँ पे। तो वी के जगह पे आपको क्या दिया हुआ है, 12 दिया हुआ है एंड मैग्नीट्यूड ऑफ, uh, चार्ज के यहाँ पे आपको वर्क निकालना है, तो यहाँ पे आपको 3 कूलम रखना है। तो ट्वेल्व, अ, थ्री जा थर्टी सिक्स, तो आपका आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर जो भी हो जाता है 13। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 13 ये है, है a current of 4 ampere flows through a 12 volt car headlight bulb for 10 minutes. तो how much energy transfers occur during this time. तो इसमें आपको एनर्जी निकालना है। तो एनर्जी क्या हो जाता है, energy equal to V I T. तो यहाँ पे आपको ये कन्फ्यूजन हो सकती है, हीट और एनर्जी का फॉर्मूला, ये आप अच्छे से देख लेंगे। तो एनर्जी जो भी, अ, ट्रांसफर हो जाता है हमारा H equal to V I T, तो ये हमारा हो जाता है इतना। अगर कैलकुलेशन पे अगर आप उसको बैठाएंगे, वी की जगह पे वी एंड आई की जगह पे I and T की जगह पे, बस फार्मूला पुटिंग क्वेश्चन ही आपको पूछे जा सकते हैं। बस वहाँ पे आपको थोड़ा कंफ्यूज करने की कोशिश किया जाता है, वो रेजिस्टेंस वाला जो पार्ट है इस चैप्टर का उसमें आपको कंफ्यूज कर दिया जाता है एग्जाम में। बट ये जो होता है इस सब में आ, बस फार्मूला पे पुट करना होता है एंड आपका आंसर आ जाता है। तो हम नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा फोर्टीन हो जाता है थर्टीन के बाद। तो ये हमारा होता है when a twelve volt battery is connecting across a known resistor there is a current of two point five milli ampere in the circuit, find the value of resistance of the resistor. तो आपको जो भी रेजिस्टर है उसकी रेजिस्टेंस आपको निकालनी है। तो V equal to twelve volt यहाँ पे दिया हुआ है, आई इतना दिया हुआ है एंड मिली एम्पियर आपको इतना दिया हुआ है, तो आप उसको एम्पियर में कन्वर्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे आपको जो भी फार्मूला है वहाँ पे अगर पुट करते हैं तो आपका आंसर निकल जाता है। तो उसका अगर आंसर आप निकालेंगे तो आप सीधा आएंगे कमेंट सेक्शन में और वहाँ पे करके बताएंगे। मैं इसको वहाँ पे सॉल्व नहीं करने जा रहा हूँ जस्ट because हम वहाँ पे आपको उसको आपको जब तक प्रैक्टिस नहीं करेंगे आपके ऊपर हम उससे छोड़ देते हैं। तो नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन हमारा, an electric current of four point zero ampere flows through a twelve ohm resistor, what is the rate at which the heat energy is produced in the resistor. तो आपको रेट एट विच बताना है, इसका भी आंसर यहाँ पे दिया हुआ है, लेकिन मेरा मानिए आपको यहाँ पे बस आंसर देखने से कुछ फ़ायदा नहीं होने वाला है। आप कॉपी सामने लेके बैठिए एंड कॉपी पर उसको सॉल्व करने की कोशिश करिए, क्योंकि जब तक आप सॉल्व नहीं करेंगे आपको कोई फ़ायदा ही नहीं होगा। तो नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा सिक्सटीन हो जाता है, a heating element is mark two hundred ten volt six thirty watt, what is the current drawn by the element when the connecting at two hundred ten volt D C. तो डीसी हो तो आपको यहाँ पे बेसिकली डीसी ही मिलेगा, आपको ट्वेल्थ क्लास से एसी जो भी सर्किट होता है वो मिलता है, तो यहाँ तक आपको डीसी मिलने वाला है। What is the resistance of the element, तो आपको उसका रेजिस्टेंस निकालना है, तो सेम ऐसे ही आपको फार्मूला पुटिंग क्वेश्चन है, बस फार्मूला पे पुट करना है, आपका आंसर निकल जाएगा। तो नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन हमारा, calculate the energy transfer by a five ampere current flowing through a resistor of two ohm for thirty minute. और थर्टी मिनट अगर किसी टू ओम के रेजिस्टेंस से फाइव एम्पियर करंट फ्लो करता है तो उसका आपको जो भी एनर्जी आपको बताना है, तो वो भी आपको फार्मूला पे पुट करना है, वो आपका आंसर निकल जाएगा। तो आप यहाँ से देख लेंगे। तो नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन हमारा, what does the slope of V I graph at any point represent. तो आपको पॉइंट रिप्रेजेंट पे वी आई ग्राफ का जो भी आपको रिप्रेजेंटेशन करना है, तो वी एंड आई, तो V V equal to क्या होता है, I R होता है। एंड वो अगर uh, जो भी है वो डिपेंड करता है ओम्स लॉ पे, अगर वैलिड होगा तो एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ बनता है स्टार्टिंग फ्रॉम ओरिजिन। तो ये आपको यहाँ पे बना देना है रेजिस्टेंस का, तो ये रेजिस्टेंस निकलेगा आपका। तो अगर यहाँ पे वी लेते हैं एंड यहाँ पे अगर आई लेते हैं तो जो भी यहाँ पे स्ट्रेट लाइन जो भी होगा वो यहाँ पे जो वैल्यू होगा ये अगर पॉइंट का, तो वो क्या देगा हमें, रेजिस्टेंस वहाँ से वैल्यू से मिल जाएगा। तो हम नेक्स्ट देखते हैं question number nineteen, what is the slope of the graph obtained by the plotting potential difference applied across a conductor against the current flowing through it. तो ये होता है हमारा स्ट्रेट लाइन, मैंने ही पहले बताया। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी हमारा, give a reason why metals are good conductors whereas non metals are the bad conductor of electricity. तो metal contains free electron which help in the conduction of electric charge and hence current. तो यहाँ पे जो भी हमारा मेटल्स होता है उसमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इलेक्ट्रॉन तो नॉन मेटल से भी होते हैं बट यहाँ पे फ्री नहीं होते हैं, तो resistivity of the metal is higher.
एंड हम नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन हमारा the electrical resistivity of a silver हमारे यहाँ पे दिया हुआ है। What will the resistance of a silver wire of length ten metre and ये क्रॉस सेक्शन यहाँ पे आपको दे ही दिया गया है। तो जस्ट आपको क्या करना है, R equal to rho L by A का जो भी फॉर्मूला है ये अप्लाई करना है, आपका आंसर हंड्रेड परसेंट निकल जाएगा। तो आंसर जब आपका निकलेगा तो क्वेश्चन ट्वेंटी वन करके आप नीचे कमेंट सेक्शन में डाल दें ताकि और भी स्टूडेंट अपना लिख के मिला सके। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाता है हमारा last question, question number twenty two हमारा why is copper and aluminium wire usually employed by electricity transmission. तो इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन में जो भी कॉपर एंड एल्यूमिनियम का वायर क्यों यूज़ किया जाता है जबकि ये महंगा आता है। तो copper and aluminium have low resistivity when electricity is transmitted through the copper and aluminium wire the power loss in the form of heat are very small. तो यहाँ पे हमारे गवर्नमेंट को इससे फ़ायदा होता है, इसलिए कॉपर एंड एल्यूमिनियम वायर का वहाँ पे यूज़ किया जा सकता है। तो होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे एंड वीडियो को लाइक जरूर करेंगे। एंड हमारे प्लेलिस्ट पे चलिए, वहाँ पे CHAPTER 1 से लेकर 16 तक के सारे जो भी, अ, 1 marks, 2 marks, 3 marks and 4 5 सारे मार्क्स जो, अ, जो भी चीज़ें हैं वहाँ पे अवेलेबल है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, till then take care and bye bye.